अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं। किसको सरकारी नौकरी मिलेगी, कौन उच्च पद प्राप्त करेगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन अभियंता बनेगा, कौन अधिवक्ता बनेगा, कौन साहित्यकार बनेगा, कौन ग्रंथकार बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसको खेल के क्षेत्र में जाना है, कौन विदेश जाएगा, क्या सावधानी बरतनी है, क्या उपाय करना है, किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, और ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं mesh राशि से। जो mesh राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए अत्युत्तम है। अगर आप प्रयास करते हैं तो आपके सभी बड़े कार्यों में सफलता मिलेगी। समय अनुकूल चल रहा है, समय का सदुपयोग करना आपके लिए बेहतर होगा। लाभप्रद स्थिति रहेगी। जो आपने कर्जे लिया है उससे मुक्ति मिलेगी। जो आप योजनाएं बनाएंगे वह लाभदायक होगा। आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे। अगर व्यापार में कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा, व्यापारिक स्थिति अच्छी रहेगी। रियल एस्टेट, प्रॉपर्टी, माइंस वगैरह पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। माता पिता की बात को सुने, बेवजह वाद विवाद न करें और अंतरात्मा की आवाज पर कार्य करना आपके लिए बेहतर होगा। सावधानी क्या बरतनी है, अज्ञात व्यक्ति से कोई लेन देन न करें। उपाय क्या करना है, लाल चंदन भगवान सूर्यदेव को अर्पित करें और केसर का तिलक लगावें, गाय को रोटी गुड़ खिलावें। जब प्रातः काल उठें तो माता पिता का चरण स्पर्श करना न भूलें। शुभ अंक है एक, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा है। आपकी सारी समस्याओं का समूल समाधान होने का प्रबल योग बन रहा है। स्थितियां लाभप्रद हैं। आज आप कोई भी एफर्ट करेंगे, व्यापार करेंगे, उसमें आपको लाभ का समाचार मिलेगा। संततियों का सुख प्राप्त होगा। संतान सुख मिलते हुए दिख रहा है। संतान की चिंता समाप्त होगी। धर्मार्थ कार्यों में रुचि बढ़ेगी। अगर आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो लाभप्रद होगा। व्यापारिक स्थिति अच्छी होगी। नौकरी के लिए अगर आपने प्रयास किया है तो नौकरी प्राप्त होते हुए दिख रही है। यात्रा मंगलकारी होगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे, विरोधी ध्वस्त होंगे, षड्यंत्रकारी विफल रहेंगे। अंतरात्मा की आवाज को सुने, अपने इंट्यूशन पर कार्य करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। ये ध्यान रखना है कि कोई व्यक्ति आपको मिसगाइड ना करे। बहुत ही इमोशनल है, तो इमोशंस में आके कोई भी निर्णय लेंगे आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। स्ट्रेंजर से कोई डील न करें। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्से पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। आज उपाय क्या करना है कि किसी गरीब व्यक्ति को दूध, दही या सफेद वस्त्र या चांदी का चंद्रमा दान करें। अपनी माता या पत्नी का सम्मान करें और उनको चांदी का सिक्का उपहार में दें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है सात, हरे कृष्ण।
बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक आज आपको ध्यान रखना है कि आप बहुत एनालिटिकल ब्रेन के हैं, छोटी छोटी बात को लेकर के बहुत आप बेवजह सोचते रहते हैं, इसलिए वाद विवाद हो सकती है। तो वाद विवाद करने के बजाय मध्यम मार्ग अपनाने की जरूरत है। नए रोजगार आपके लिए लाभप्रद होंगे। रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। यात्रा और मित्रों से लाभ प्राप्त होगा। जो खास तौर से राजनीतिज्ञ हैं, कूटनीतिज्ञ हैं, उनके लिए समय श्रेयस्कर चल रहा है। यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो आज आपकी पदोन्नत होने का प्रबल योग बन रहा है। नए व्यापार से लाभ मिलेगा। शुभ घटनाओं के घटने का प्रबल योग बन रहा है। आर्थिक स्थिति आपकी सशक्त होगी। यदि आप कोई आर्थिक निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। शेयर इत्यादि में सोच समझ करके निवेश करें, शुभ समाचार मिलेगा। कोई नए तरह के कार्य होगा। घर बनवा सकते हैं। पत्नी के स्वास्थ्य उत्तम होगा। पत्नी को नौकरी मिल सकती है। दाम्पत्य जीवन में काफी बेहतर होगा। सावधानी क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखें। उपाय क्या करना, हरा वस्त्र दान करें किसी जरूरतमंद को, और अगर कोई गरीब व्यक्ति है तो उसको आज कंबल दान करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है वेजिटेबल कलर, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपकी जो भी महत्वाकांक्षाएं हो कार्य रूप में परिणत होते हुए देख रही है। इमेजिनेशन को रियलिटी में बदलिए। समाज सेवा एवं अध्यात्म में आपकी रुचि बढ़ेगी। राजनीतिक लाभ मिलेगा। दूर देश की अचानक यात्रा होने से मन उद्विग्न हो सकता है। आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार की संभावना बन रही है। आपके रोग और शत्रु आपको चिंतित कर सकते हैं, इसलिए रोग और शत्रु पर थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है और अपने अंतरात्मा की आवाज पर कार्य करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। संपत्ति से लाभ होगा। जब कोई आर्थिक निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। नौकरी में अनुकूलता लिए हुए रहेगा। रोग और शत्रु परास्त होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा। अचानक यात्रा हो सकती है, यात्रा लाभकारी होगा। नए तरह के कार्यों से लाभ मिलेगा। संततियों की टेरिटरी में दखल अंदाजी न करें। घर परिवार को थोड़ा सा समय देने की आवश्यकता है। महिला मित्र का सहयोग मिलेगा। सावधानी क्या बरतनी है, दिल के बजाय दिमाग की बात सुने। और अब उपाय क्या करना है, चांदी मंदिर में दान करें। चांदी का चंद्रमा दान करना आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा। किसी गरीब व्यक्ति को आटा दान करें या दूध या दही जरूर उनको दान करें, अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ, हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। प्रयासरत कार्यों में बड़ी सफलता मिलेगी, मान मिल, मान सम्मान मिलेगा। आलस्य का परित्याग करना आपके लिए श्रेयस्कर होगा। कर्म क्षेत्र में लग जाइए, बड़ी सफलता आपका इंतजार कर रही है। आपका मनोबल काफी हाई रहेगा और अपने आत्मबल के बल पर बड़े बड़े कार्य कर लेंगे। कार्य में मन लगाने की जरूरत है। प्रगति का मार्ग प्रशस्त होगा। पराक्रम से धन लाभ होगा। मान सम्मान बढ़ते हुए दिख रहा है। परीक्षा में सफलता मिलेगी। खिलाड़ियों के लिए समय बहुत अच्छा। आवेश में आके कोई कार्य न करें।
गुस्सा पर नियंत्रण करने की जरूरत है और सावधानी क्या बरतें, वाद विवाद एकदम ना करें। उपाय क्या करना है? लाल चंदन भगवान भास्कर को अर्पित करें। ओम घृणि सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पांच, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक है, आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। प्रयासरत कार्यों में सफलता मिलेगी, आर्थिक स्थिति अच्छी होगी, अपने स्किल के द्वारा धन अर्जित करेंगे। सलाह मशवरा से बड़े पैमाने पर धन लाभ मिलते हुए दिख रहा है। स्थिति अनुकूल है, बौद्धिक कार्यों से लाभ मिलेगा। अगर आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। नौकरी में लाभ होते हुए दिख रहा है। यात्रा आनंददायक और मंगलदायक होगा। किसी प्रकार का रिस्क न लें। रोग और शत्रु परास्त होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा। पत्नी का मेंटल मॉरल इमोशनल सपोर्ट मिलेगा। लाभदायक समाचार मिलने की संभावना बन रही है। भूमि भवन खरीद सकते हैं, इसका प्रबल योग बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? रिश्तों में कटुतापूर्ण व्यवहार न करें। उपाय क्या करना है? गौशाला में गाय को अपने वजन के बराबर हरा चारा दान करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपके मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। व्यापारिक की स्थिति मजबूत होगी। रोग और शत्रु परास्त होंगे। समय उत्तम चल रहा है। लाभ की स्थिति बन रही है। आपके विरोधी परास्त होंगे। व्यय करने से बचें और आय और व्यय में सामंजस्य स्थापित करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी। कई महत्वपूर्ण कार्य करेंगे। गो सेवा के प्रति रुचि बढ़ेगा और समाज सेवा के प्रति रुचि बढ़ेगा। सरकारी नौकरी मिल सकता है। शेयर इत्यादि में अगर आप पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। लग्जरी की चीज़ों में वृद्धि होगी। भूमि, भवन, वाहन, घर खरीदने का अवसर मिलेगा। किसी महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। आज आपका मन थोड़ा दुखी हो सकता है। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है? अपने व्यय पर नियंत्रण करें। उपाय क्या करना है? अपनी छोटी या बड़ी बहन को श्वेत रंग का वस्त्र उपहार स्वरूप दें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको अपने पराक्रम से, परिश्रम से, पुरुषार्थ से धन मिलेगा। मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। व्यापार में लाभकारी सौदे होंगे। जो डील करेंगे वो लाभप्रद होगा। विद्यार्थियों की सफलता के लिए उत्तम समय चल रहा है। धन अर्जन के लिए समय बहुत अच्छा है। रोग और शोक समाप्त होगा। अस्थायी संपत्ति के मामलों में लाभ मिलेगा। परिस्थितियां अनुकूल है। कोर्ट कचहरी के मामलों में विजयश्री मिलेगी। विवादित प्रॉपर्टी इत्यादि न खरीदें। जो बात आपको अप्रिय लगे उस तरह का व्यवहार दूसरों के साथ न करें। कटुतापूर्ण व्यवहार को चेंज करने की जरूरत है।
आप इतने एग्रेशन में रहते हैं कि छोटी छोटी बात को लेकर गुस्से में आ जाते हैं, जिससे आपके बने बनाए रिश्ते खराब हो जाते हैं। तो इससे आपको बचने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है? साझेदारी में कोई भी नया रोजगार करने से बचें, नहीं तो भारी नुकसान होने की संभावना बन रही है। उपाय क्या करना है? श्री हनुमान कवच का पाठ करना आपके लिए हितप्रद रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए उत्तम है। अगर आप कोई भी पूंजी व्यापार में निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। अगर जोखिम उठा के कोई कार्य करते हैं तो वो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। नौकरी इत्यादि में पदोन्नत मिलने की संभावना बन रही है। आपके शत्रु और विरोधी परास्त होंगे। जो भी कार्य करेंगे उसमें मित्रों की मदद से अपार सफलता मिलने का योग बन रहा है। शुभ और मांगलिक कार्य हो सकता है। संतान लाभ का योग बन रहा है। यात्रा आनंददायक होगा। आध्यात्मिक कार्य का योग बन रहा है। पांडित्य कर्म में रुचि बढ़ेगी। मंदिर इत्यादि का निर्माण करा सकते हैं। प्रवचन और धर्मार्थ कार्यों में मन लगेगा। शिक्षा के क्षेत्र में अगर आप नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो आपको नौकरी लग सकती है। पत्नी की हेल्थ में सुधार होगा। अगर घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति है तो उसके स्वास्थ्य उत्तरोत्तर सुधार होते हुए दिख रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? मध्यम मार्ग अपनाना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है? गुरु माता को पीले रंग का वस्त्र उपहार सहित, आदर सहित उपहार देना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अनुकूलता लिए हुए है। माता पिता का सुख मिलेगा। देश विदेश की यात्रा का योग बन रहा है। यात्रा लाभदायक होगा। आपकी समाज में मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। इंडस्ट्री इत्यादि खोल सकते हैं। शुभ कार्यों के होने का योग बन रहा है। यात्रा लाभदायक हो सकता है। व्यापार में अगर कोई भी पूंजी निवेश करेंगे तो आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। सरकारी नौकरी के लिए साक्षात्कार में बुलावा आ सकता है, उसमें आपको बड़ी सफलता मिलेगी। नौकरी में पदोन्नत होगा। आपके कार्यों के होने के लिए शुभ समय चल रहा है, तो थोड़ा सा कार्यों में मन लगावें, कोई चीज कल पर न टालें और अपनी अंतरात्मा की आवाज को सुने, उसी दिशा में कार्य करें। तेज गति की गाड़ी न चलावें, किसी भी व्यक्ति से बात विवाद करने से बचें, जोखिम भरा कोई कार्य न करें। सावधानी क्या बरतनी है? वाणी पर संयम बरतना आवश्यक है। उपाय क्या करना? ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट स्वाहा, इस मंत्र का नियमित जप करना आपके लिए लाभप्रद होगा। शुभ अंक छह, शुभ रंग है ब्राउन, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपकी आर्थिक स्थिति सशक्त होगी। मनोबल आपका काफी हाई रहेगा। विरोधियों से थोड़ा कष्ट मिलेगा, मन उद्विग्न हो सकता है। आज आपके परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य का शुभ समाचार मिलेगा।
प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, माता पिता का सुख मिलेगा। पत्नी से थोड़ा वाद विवाद हो सकता है, जहां नौकरी करते हैं वहां भी आज आपके लिए प्रतिकूलता लिए हुए रहेगा। रोग और शत्रु को हल्के में ना लें, तेज गति की गाड़ी न चलावें। अगर आप स्ट्रेंजर से कोई लेन देन करते हैं तो बच के करें, नहीं तो नुकसान होने की संभावना बन रही है। प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदने के अवसर मिलेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? रोग एवं शत्रु से सचेत रहें। उपाय क्या करना है? काली वस्तु का दान करें, पक्षियों को दाना खिलाइए। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है कत्थई, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपका रुका हुआ कार्य संपन्न होगा। माली हालत अच्छी होगी। शिक्षा के क्षेत्र में नौकरी मिलेगी। योजनाएं आपके लिए लाभप्रद होगी। जो बहुत दिनों से चिर प्रतीक्षित रुका हुआ कार्य है वो वापस आएगा, कार्यों में सफलता मिलेगी, धन वापस आएगा। जो रुका हुआ धन है उसमें रिकवरी होने की संभावना बन रही है और जो भी पूंजी निवेश करेंगे वह लाभप्रद सिद्ध होगा। भाग दौड़ की स्थिति बनी रहेगी, तनाव युक्त समय रहेगा, बाधाओं के साथ कार्यों में सफलता मिलते हुए दिख रही है। माता पिता से किसी प्रकार का वाद विवाद न करें। शिक्षा में कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। यदि आप प्रशासन में हैं तो आज आपको महत्वपूर्ण लाभ मिलने की संभावना दिख रही है। सावधानी क्या बरतनी है? बड़ों का सम्मान करें। उपाय क्या करना है? पीली वस्तु का दान करें और भगवान विष्णु जी की आराधना करना आपके लिए लाभप्रद रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। bhagya guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। आप देखते रहे News State उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।